दोस्तों, आज मैं शेयर करूँगी दालचीनी के बहुत ही चमत्कारी उपाय जिनको करके आप ज़िंदगी में आ रही परेशानी रुपए पैसों को लेकर दूर कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, आप सभी पर भोलेनाथ की कृपा बनी रहे, यही मेरी भोलेनाथ से प्रार्थना है। दोस्तों, अगर पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, धन प्राप्ति के लिए दालचीनी का टोटका बेहद असरकारक होता है। माना जाता है कि इस टोटकों को करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर धन वर्षा करती हैं। दोस्तों, धन प्राप्ति की इच्छा हर इंसान की होती है, हालांकि इसके लिए मेहनत भी जमकर करते हैं, लेकिन कई बार कठिन मेहनत करने के बावजूद भी लेकिन कई बार कठिन मेहनत करने के बावजूद भी मनोकूल परिणाम नहीं मिलता है। ऐसे में कई बार लोग हताश और निराश होकर बैठ जाते हैं। जानकार बताते हैं कि धन प्राप्ति के लिए मेहनत के साथ साथ ग्रहों की दशा भी सही होनी चाहिए, क्योंकि कई बार ग्रहों के अशुभ प्रभाव से आर्थिक तंगी से जूझना पड़ता है। ऐसे में आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिसे करके आप अपनाने के बाद आपकी आर्थिक स्थिति में क्रमशः सुधार होने लगेगा। साथ ही माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आप पे बनी रहेगी। दोस्तों, अगर आप बहुत सारा धन पाना चाहते हैं तो आपके लिए दालचीनी का टोटका या उपाय बेहद कारगर साबित होगा। दालचीनी का टोटका करने के लिए सबसे पहले इसका पाउडर बना लें। इसके बाद इसके ऊपर 11 बार धूप या अगरबत्ती को घुमाएं। ध्यान रखें कि अगरबत्ती को एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। इसके बाद दालचीनी के पाउडर की तिजोरी या पर्स में रखने वाले स्थान पर छिड़क दें। साथ ही बचे हुए पाउडर को घर के पूजा मंदिर में रख लें। याद रहे, यह उपाय आपको हफ्ते में कम से कम दो बार करना है। इस उपाय को करने के लिए शुक्रवार का दिन बेहतर होता है। माँ लक्ष्मी को खीर का भोग लगाएं। धन प्राप्ति के लिए शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी के किसी मंदिर में झाड़ू दान करें। इसके साथ ही कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होकर धन वर्षा करती है। इसके अलावा आप शुक्रवार को एक उपाय और भी कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी को चावल की खीर का भोग लगाएं और उसे प्रसाद के तौर पर कुंवारी कन्या को बांटें। द्वारा शासित है। घर में खुशहाली और सुख समृद्धि बढ़ाने के लिए भी दालचीनी के टोटके बहुत कारगर होते हैं। इनसे जुड़े उपाय के बारे में मैं आपको आज बताऊंगी। ग्रह नक्षत्रों की दशा और दिशा का प्रभाव हर व्यक्ति पर पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र में कई ऐसे उपाय बताए गए हैं जिनके इस्तेमाल से ग्रहों की शांत किया जा सकता है। रसोई में उपयोग किए जाने वाले कई मसाले भी इसके इस्तेमाल में आते हैं। इन मसालों में दालचीनी का प्रयोग बहुत खास माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र में दालचीनी का उपयोग अपने घर की खुशहाली और संपन्नता के लिए भी किया जाता है। दालचीनी का प्रयोग मंगल और शुक्र ग्रह को भी ठीक करता है। घर में खुशहाली लाने और सुख समृद्धि बढ़ाने के लिए भी दालचीनी का इस्तेमाल किया जाता है।
दोस्तों, अगर आपकी आर्थिक तंगी ने आपको परेशान कर दिया है तो दालचीनी के टोटकों से आपको निश्चित लाभकारी सिद्ध होगा। इसके लिए आपको दालचीनी का पाउडर बनाना होगा और इसके ऊपर से अगरबत्ती घुमाएँ और मन मन सुख शांति की कामना करें। दोस्तों, dalcheenipowder को एक कागज़ में लपेटकर अपने पर्स या तिजोरी में रखें और थोड़ा सा पाउडर पूजा स्थल पर भी रखें और इसे हर दूसरे दिन बदलते रहें। इससे आपका रुका हुआ धन वापस मिलेगा, आपको धन वृद्धि भी होने लगेगी। दोस्तों, कारोबार में तरक्की के लिए दालचीनी का टोटका बहुत उपयोगी माना जाता है। dalcheenipowder हाथ में लेकर घर, बिजनेस या दुकान के मुख्य द्वार पर अंदर की ओर मुंह कर कर खड़े हो जाएं। अब इस पाउडर को अंदर की ओर फूंक करें, उड़ा दें। ये टोटका करते समय भगवान से कारोबार में तरक्की की प्रार्थना करें, इससे व्यापार में जल्द सफलता मिलती है। आर्थिक तरक्की के लिए एक बड़े बर्तन में दालचीनी और संतरे का छिलका डालकर उबाल लें और इसे ठंडा होने दें। अब इसे छानकर एक बोतल में भर लें। अब इस जल से पूरे घर में छिड़काव करें। घर के पेड़ पौधों में भी इस जल से छिड़काव कर सकते हैं। ऐसा करने से घर में बरकत होगी।
दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.